दोस्तों, राशि चक्र में आठ खास ऐसे पॉइंट्स हैं जिन्हें हम pushkar navamsa कहते हैं। आज हम इन आठ में से एक की बात करेंगे। यह बिंदु कौन सा है और धन की बरसात करवाने में यह कैसे काम करता है, इस वीडियो में आप इसे ध्यान से समझिए। लेकिन दोस्तों, वीडियो बीच में जरा भी फॉरवर्ड या स्किप नहीं करिएगा, वरना यह योग कैसे काम करता है आप मिस कर जाएंगे। पुनर्वसु नक्षत्र गुरु यानी बृहस्पति ग्रह का प्रथम नक्षत्र है। मिथुन राशि में बीस डिग्री से कर्क राशि में तीन डिग्री बीस मिनट तक यह नक्षत्र फैला हुआ है। हर नक्षत्र की तरह पुनर्वसु नक्षत्र के भी चार चरण होते हैं। पहला नक्षत्र 20 डिग्री से 23 डिग्री 20 मिनट तक मेष नवांश में पड़ता है। अब ऐसे समझिए कि मिथुन राशि जो कि बुध ग्रह की राशि है, पुनर्वसु नक्षत्र जो गुरु ग्रह का नक्षत्र है और मेष नवांश जो कि मंगल ग्रह के अधिकार में है, तो इसलिए पहले चरण पर बुध, गुरु और मंगल तीनों ग्रह का अधिकार हुआ। इसी तरह से 30 डिग्री 20 मिनट से लेकर के 26 डिग्री 40 मिनट तक का भाग पुनर्वसु नक्षत्र का दूसरा चरण कहलाता है। यह वृष नवांश में आता है। तो इस चरण पर ठीक उसी तरह से बुध ग्रह, बृहस्पति ग्रह और शुक्र ग्रह का अधिकार हुआ। इसीलिए ये लोग बिजनेसमैन टाइप के होते हैं और खास तौर पर होटल, रेस्टोरेंट और इंपोर्ट एक्सपोर्ट में कामयाब होते हैं। ठीक इसी तरह मिथुन राशि में 26 डिग्री 40 मिनट से लेकर के 30 डिग्री तक पुनर्वसु नक्षत्र का तीसरा चरण आता है जो कि मिथुन नवांश में पड़ता है। तो यह वर्गोत्तम चरण हुआ। इस पर बुध ग्रह, गुरु ग्रह का डायरेक्ट अधिकार बनता है। स्पष्ट है कि यहाँ पर यदि चंद्रमा बैठा हो तो बुद्धि, ज्ञान और निष्ठा में ये लोग कमाल के होते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं सबसे उत्तम भाग की, यानी पुनर्वसु नक्षत्र के चौथे चरण की। कर्क राशि में जीरो डिग्री से तीन डिग्री बीस मिनट तक कर्क नवांश आता है। कर्क राशि चंद्रमा की, पुनर्वसु नक्षत्र गुरु का और कर्क नवांश फिर से चंद्रमा का। तो दोस्तों हुआ ना कमाल, ये चंद्रमा और गुरु का गज केसरी योग बनता है। अगर कर्क राशि में जीरो डिग्री से तीन डिग्री बीस मिनट तक लगन हो या फिर लग्नेश यहाँ बैठा हो तो व्यक्ति की पर्सनैलिटी और स्वास्थ्य कमाल का होता है। व्यक्तित्व में गजब का आकर्षण होता है, अपार संपत्ति होती है। अगर धनेश यहाँ दूसरे घर का स्वामी हो करके कर्क राशि में इस अंश में बैठ जाए तो समझो जिस काम में वह व्यक्ति हाथ डालेगा सोना ही सोना हो जाएगा। जहां इन्वेस्टमेंट करेगा वहां लाभ होगा। ऐसे व्यक्ति को जो मिला उसका शुक्रिया अदा करते हुए हमेशा ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते रहना चाहिए। क्या आपकी कुंडली में कर्क राशि में जीरो डिग्री से लेकर के तीन डिग्री बीस मिनट तक कोई ग्रह बैठा है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो हो तो प्लीज शेयर लाइक जरूर करिएगा।